अब नहीं है मुश्किल कोई काम या वर्क। चैनल को सब्सक्राइब करें All work. नमस्कार दोस्तों, मैं Sandeep Kumar, मेरे इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Resistance circuit में कैसे लगाया जाता है, उसकी वैल्यू कैसे चेक की जाती है और उसकी वैल्यू कैसे निकाली जाती है। तो दोस्तों अब यहाँ पे मैंने एक छोटा सा Circuit बनाया है जो कि एलईडी का है। हम लोग जैसे 12 वोल्ट करंट देते हैं तो वहाँ पे Resistance लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी जो एलईडियाँ होती हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 3 वोल्ट की होती हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ये 3 वोल्ट की एलईडी है, तो यहाँ पे ये पता करना होगा कि Resistance कितने ओम का लगाना, क्योंकि Resistance नहीं लगाएंगे तो हमारी एलईडी ख़राब हो जाएगी और Circuit बेकार हो जाएगा। तो यही जानने के लिए इस video में मैंने बताया है कि Resistance की वैल्यू कैसे निकालते हैं और जो कार्य जो मिस्त्री लोग होते हैं, मैकेनिक लोग, वो कैसे सेट करते हैं Resistance की वैल्यू। तो दोस्तों इस video में जो Resistance की वैल्यू निकालते हैं, पहले मैं आपको एक फार्मूला बता देता हूँ और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि ये कैसे समथिंग समथिंग में Calculate की जाती है। हालांकि वैल्यू तो एक्यूरेट आती है, लेकिन जो Resistance होता है वो एक्यूरेट नहीं मिल पाते हैं कभी-कभी। तो फार्मूला ये है दोस्तों, R बराबर B S minus B L upon I. दोस्तों फार्मूला ये है। और दूसरा मैं आपको पावर भी इसका बताऊंगा कि कितने वाट का Circuit में कितने वाट का Resistance लगाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर बी एस जो है, यानी कि जो वोल्टेज इनपुट करेंगे वो होता है बी एस, और जो वोल्टेज हमारा उपकरण लेगा, जैसे हमारा एलईडी जो है वो 3 वोल्ट ही लेता है, 3 वोल्ट के समथिंग लेता है लमसम सारे एलईडीज़। कुछ कलर को, कोड के हिसाब से, कलर के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन नॉर्मली जो होता है वो 3 वोल्ट ही लेते हैं। और ये एम्पियर, एम्पियर भी अगर हम बात करेंगे एम्पियर में तो दशमलव जीरो दो एम्पियर, और इसको हम दूसरी भाषा में भी लिख सकते हैं कि आई बराबर 20 मिली एम्पियर। तो दोस्तों अब इस फार्मूले में हम लोग मिली एम्पियर तो नहीं लिखेंगे, इसकी वैल्यू नहीं लगाएंगे, जो एम्पियर में है वही वैल्यू लगाएंगे।
तो आइए दोस्तों, यहाँ पे हम लोग मान रख देते हैं, जो चीज़ हमें दी गई उसकी वैल्यू रख देते हैं। तो आर बराबर बी एस है हमारा बारह वोल्ट और बी एल है हमारा तीन वोल्ट। अब यहाँ पे दोस्तों ये ज़रूरी नहीं कि एलईडी ही हो, यहाँ पे आपकी बारह वोल्ट पे जो चलने वाली मोटर होती है वो भी हो सकती है, या दो एलईडियाँ हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग मान रखते हैं आर बराबर बारह माइनस नौ बटे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो, इसको लिख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे तीन होगा, बारह माइनस तीन बराबर नौ और बटे में होगा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो। इसको हम लोग जब Calculate करेंगे, ये दशमलव हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो आ जाएंगे। तो यहाँ पे हो गया है नौ सौ बटे दो, तो नौ सौ में दो का भाग देंगे जब हम, तो आर बराबर निकल के आएगा चार सौ पचास ओहम। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को जो वैल्यू मिली है चार सौ पचास ओम, यही Resistance लगाएंगे। अब यहाँ पे बात आती है कि चार सौ पचास ओम का Resistance मिलता नहीं है, तो Resistance आता है चार सौ सत्तर। चार सौ सत्तर ओम का Resistance लगा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आपको निकाल के दिखाते हैं वाट की Resistance चार सौ सत्तर ओम का वो हम कितने वाट का लगाएं। आइए दोस्तों वो भी देख लें। यहाँ पे वाट बराबर यानी डब्लू बराबर वी आई, तो वी है हमारा जो कि अभी निकल के आया था नाइन, और जो आई है एम्पियर वो अभी निकाला था, तो पी बराबर आ गया है दोस्तों जीरो दशमलव एक आठ, या इसको कह सकते हैं लमसम क्वार्टर वाट, यानी कि एक बटे चार भाग वाट लगाना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने जाना कि बारह वोल्ट में जो हम सप्लाई देंगे तीन वोल्ट की एलईडी जलाने के लिए, तो चार सौ सत्तर ओम का Resistance और क्वार्टर वाट में होना चाहिए, उसके लिए यह काफ़ी है। अब आइए दोस्तों मैं आपको एक बार नौ वोल्ट पर और चेक करके दिखा देता हूँ, यानी कि नाइन वोल्ट पर। तो दोस्तों फार्मूला हमारा वही रहेगा, सिर्फ जहाँ पे बारह हैं वहीं पे नौ रखे जाएंगे और बाकी जो सेम प्रोसेस है। तो छः बटे जीरो दशमलव जीरो दो यानी कि छः सौ हो जाएंगे और दो बराबर तीन सौ ओम का Resistance लगाना पड़ेगा नौ वोल्ट पर ए तीन वोल्ट की एलईडी जलाने के लिए। तो दोस्तों अब यहाँ पे भी वाट निकल आएगा, इसमें भी, लेकिन यहाँ पे कुछ उससे कम वैल्यू का चाहिए क्योंकि नाइन वोल्ट है, वहाँ पे बारह वोल्ट थी। तो यहाँ पे जैसे जैसे वोल्टेज कम करेंगे तो बाट भी कम की ज़रूरत पड़ेगी, तो बाट भी निकाल लेते हैं यहाँ पे कितना लगेगा। तो जहाँ यहाँ पे आ जाएगा दशमलव एक दो वाट। अब एक दो वाट का दोस्तों आता नहीं है इतना छोटा, तो हम लोग क्वार्टर वाट को ही इस्तेमाल करते हैं, एक बटे चार वाट या क्वार्टर वाट का Resistance लेते हैं तीन सौ ओम पर, तो हमारे तीन वोल्ट की एलईडी आराम से जलेगी और उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों आपने देखा कि 12 वोल्ट पर 3 वोल्ट की एलईडी जलाने के लिए कितने का Resistance लगेगा और 9 वोल्ट पर एलईडी जलाने के लिए कितना Resistance लगेगा और कितने का वाट लगेगा। आपने यहाँ देख लिया, प्रूफ भी हो गया। अब आप अपने घर पे Circuit बना सकते हैं। दोस्तों ये मैंने एलईडी कलर या वोल्टेज ड्रॉप जो होते हैं दोस्तों, ये मैंने कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट करके ही आपको ये वैल्यू दी है। अगर कुछ गड़बड़ लगे तो हो सकता है मीटर में गड़बड़ हो, लेकिन दोस्तों मैंने कुल एक्सपेरिमेंट किया, इसके बाद ये वैल्यू दी है कि कितने का वोल्टेज, कितने का वोल्टेज ड्रॉप करता है, कितने का एलईडी, कौन से कलर का एलईडी कितना वोल्टेज ड्रॉप करता है। तो दोस्तों अगर video आपका ज़रा सी भी अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें और कमेंट करें, दोस्तों को शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।